इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। CZ 3 Syrup बच्चों में एलर्जी की स्थिति जैसे हे बुखार, पित्ती, कंजंक्टिवाइटिस यानी कि आंखों में लालीपन और खुजली और जुकाम से संबंधित विभिन्न लक्षणों जैसे आंखों से पानी आना, नाक बहना, छींकना और खुजली के इलाज के लिए दिया जाता है। अपने बच्चे के डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक, समय और सुझाए गए तरीके से भोजन के साथ या बिना भोजन के बच्चे को मुंह से दवा दें। इसे अकेले या अन्य दवाओं के साथ कॉम्बिनेशन में लेने की सलाह दी जा सकती है। CZ 3 Syrup की कुछ शुरुआती खुराक लेने के बाद एलर्जिक लक्षण कम हो सकते हैं। गंभीर एलर्जी की स्थिति के मामले में आपके बच्चे को एक या दो सप्ताह के लिए दवा लेना जारी रखना पड़ सकता है। यदि आपका बच्चा दवा के सेवन के 30 मिनटों के भीतर उल्टी कर देता है तो बच्चे को पहले शांत होने दें और जब वो अच्छा महसूस करने लगे तो उसे वही खुराक दें। लेकिन अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो ऐसा बिल्कुल ना करें। आपके बच्चे को इस दवा को लेने के बाद मिचली आना, वॉमिटिंग, ड्राई माउथ, चक्कर आना, नींद आना और सिर दर्द जैसे हल्के Side effects का अनुभव हो सकता है। ये लक्षण आमतौर पर गैर गंभीर होते हैं और अपने आप गायब हो जाते हैं। हालांकि लंबा या कष्टदायक समस्या होने पर बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करें। अगर आपका बच्चा कोई दवाएं ले रहा है या किसी दवा, प्रोडक्ट या आहार से उसे एलर्जी है तो बच्चे के डॉक्टर को बताएं। यदि आपके बच्चे को दिल, लिवर, किडनी की कोई समस्या है या समय से पहले पैदा हुआ है तो अपने डॉक्टर को बताएं। मलत्याग में परेशानी, कुपोषण, वजन संबंधी समस्या और थायराइड की समस्या से जुड़ी पूर्व की समस्या के बारे में डॉक्टर को बताएं। आपके बच्चे के मेडिकल इतिहास की जानकारी इलाज में किसी भी जटिलता से बचने में मदद करेगी और आपके बच्चे के समग्र इलाज को बेहतर बनाने के लिए डॉक्टर को मार्गदर्शन मिलेगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।